Hello student, welcome back to my YouTube channel learning evolution. आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं हिस्ट्री के मोस्ट इंपॉर्टेंट थर्टी क्वेश्चंस जो आपके वनडे एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा मोटिवेट कर दूँ कि अगर आप किसी विषय में महारत हासिल करना चाहते हैं तो इसे दूसरों को सिखाना शुरू कर है कि यदि आप किसी सब्जेक्ट में अपने आप को महारत बनाना चाहते हैं तो आप जो भी नॉलेज आपके पास है दूसरों को देना शुरू कर दीजिए। उसी दिन से आप उस मंजिल की तरफ बढ़ना शुरू हो जाएँगे जिधर आपका पूरा पूरा जो कोशिश है, प्रयास है। ठीक है तो दोस्तों, बेस्ट ऑफ द लक, सारे क्वेश्चंस आपके सही जाएँ किसी भी वनडे एग्जाम में। इसी शुभकामनाओं के साथ चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो आज का पहला क्वेश्चन है, उत्तर वैदिक काल में इंद्र का स्थान किस देवता को मिला था? आपका पहला ऑप्शन है प्रजापति, वेदाप्ति, दिग्विजय और ब्रह्मा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्रजापति। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, पाटलिपुत्र नगर का संस्थापक कौन था? Option A Chandragupta, option B Ashoka, option C Udayin, option D Harshavardhana. तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा उदायन। पाटलिपुत्र का संस्थापक उदायन था। ये सोलह महाजनपदों में से एक महाजनपद था। पाटलिपुत्र उसकी राजधानी थी और पाटलिपुत्र जो है उदायन के द्वारा स्थापित किया गया था। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन है हमारा, सिकंदर के समय मगध पर किसका शासन था? उदायन का, चंद्रगुप्त का, धनानंद का या फिर अशोका का? तो जब सिकंदर भारत देश पर आक्रमण करने आया था तो उस समय भारत देश में जो शासक था, मगध का शासक, वो धनानंद था। ठीक है, धनानंद नंद वंश का शासक था और नंद वंश की स्थापना महापद्मानंद ने करी थी। ठीक है, तो नंद वंश की स्थापना किसने करी, अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए तो आपको बताना है महापद्मानंद ने करी। ठीक है, महापद्मानंद ने नंद वंश की स्थापना करी थी। ये पहला शासक था नंद वंश का और ये दूसरा शासक था नंद नंद वंश का धनानंद। ठीक है, तो जब सिकंदर भारत पर, मगध पर जो है आया था आक्रमण करने, तो उस समय धनानंद मगध का शासक था। अगला क्वेश्चन है हमारा, सर्वे छत्रात्मक अर्थात क्षत्रियों का नाश करने वाला कहा गया, कौन कहा गया? उदायन कहा गया या चंद्रगुप्त कहा गया, महापद्मानंद कहा गया या अशोका कहा गया? तो इसमें इसका ऑप्शन आपका हो जाएगा सी करेक्ट। ठीक है, महापद्मानंद। ठीक है, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और हमारा अगला क्वेश्चन है, सिकंदर एवं पौरुष के बीच प्रसिद्ध विस्तार या झीलम का युद्ध कब हुआ? 306 बीसी में, तीन बीसी में, ऑप्शन सी 326 बीसी और ऑप्शन डी 328 बीसी। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है? ऑप्शन नंबर सी यानी 326 बीसी में सिकंदर और पौरुष के बीच में झीलम का युद्ध हुआ था। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ़। अगला क्वेश्चन हमारा, सिंधु सभ्यता में गोदी बाड़ी का साक्ष्य कहाँ से मिलता है? Option A Harappa, option B Sindhu, option C Pakistan, option D Lothal. तो सिंधु सभ्यता में गोदी बाड़ी का साक्ष्य लोथल में मिलता है, गुजरात में स्थित है लोथल, ठीक है? तो वहाँ पर हमें गोदी बाड़ी का साक्ष्य देखने को मिलता है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ़ और आज का हमारा सातवां क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता की सर्वमान्य तिथि क्या है? ऑप्शन ए 1500 से 1150 बीसी, 2000 से 1750 बीसी, 2500 से 1750 बीसी या 2800 से 1750 बीसी। तो सिंधु घाटी सभ्यता की सर्वमान्य तिथि जो मानी जाती है वो मानी जाती है 2500 से 1750 BC. So option number C is the correct of this question. इस क्वेश्चन का जो है ऑप्शन सी सही है, ठीक है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और हमारा अगला क्वेश्चन है, आर्यों का मूल निवास क्या था? मतलब आर्य लोग कहाँ के मूल तरह से मूल रूप से निवासी थे? तो option A Africa minor, option B Asia minor, option C दक्षिण अमेरिका माइनर और ऑप्शन डी यूरोप माइनर। तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। आर्यन का जो आर्य लोग थे उनका मूल निवास वो एशिया माइनर था, यानी इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा एशिया, ठीक है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, सत्यमेव जयते उक्ति कहाँ से ली गई है? तो सत्यमेव जयते की उक्ति क्या वेदों से ली गई है, मुंडो को मुंडकोपनिषद से ली गई है, उपनिषद से ली गई है या पुराण से ली गई है? तो सत्यमेव जयते की उक्ति जो है वो मुंडकोपनिषद से ली गई है, इसलिए आपका आंसर सही हो जाएगा बी, ठीक है। बी ऑप्शन इसमें आपका सही है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, जिस काल का कोई लिखित विवरण उपलब्ध नहीं हो उस काल को क्या कहा जाता है? तो इतिहास के वैसे तीन काल बताए गए हैं। पहला है प्रागैतिहासिक काल, दूसरा है ऐतिहासिक काल और तीसरा है आधुनिक ऐतिहासिक काल, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा है प्रागैतिहासिक काल, ऑप्शन ए, ऑप्शन बी है आधुनिक काल, ऑप्शन सी मध्यकाल, ऑप्शन सी हिस्टोरिकल पीरियड। तो क्या जिस काल में हमें कोई लिखित विवरण ही नहीं प्राप्त है उस काल को हम क्या बोलते हैं? तो उस काल को हम बोलते हैं प्रागैति प्रागैतिहासिक काल। इसी को हम प्री हिस्टोरिकल एज भी कहते हैं, ठीक है। इसी को हम प्री प्री हिस्टोरिकल एज भी कहते हैं तो इसलिए हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है? अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ़। हमारा अगला क्वेश्चन है, आधुनिक होमोसेपियंस मानव का उद्भव किस काल में हुआ? मध्य पुरापाषाण काल में, निम्न पुरापाषाण काल में, प्राचीन पुरापाषाण काल में या उच्च पुरापाषाण काल में? ध्यान रहे क्वेश्चन में आपको अच्छे से पहले पढ़ लेना है। इसमें कहा है आधुनिक होमोसेपियंस मानव मतलब जो मॉडर्न होमोसेपियंस मानव हैं वो किस काल में थे? तो वो आपके उच्च पुरापाषाण काल में पाए गए थे, वहाँ से उनका उद्भव हुआ था, तो इसलिए ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ़। और हमारा अगला क्वेश्चन है आज का, मानव ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया था? ऑप्शन ए सोना, ऑप्शन बी तांबा, ऑप्शन सी चांदी, ऑप्शन डी जस्ता। तो मानव जो आदि मानव ने सबसे पहले धातु का प्रयोग करना शुरू किया तो वो कौन सी धातु थी? वो थी तांबा, ठीक है। इसीलिए एक युग है जिसको हम ताम्र युग भी बोलते हैं, कॉपर एज भी कहा जाता है उस युग को। तो वो हमारा ऑप्शन नंबर, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर सी बी इसमें करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि मानव ने सबसे पहले तांबा धातु का प्रयोग किया था, इसलिए option number is the correct answer, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ़। और आज का अगला क्वेश्चन है, मानव खाद्य पदार्थों का उत्पादक एवं उपभोक्ता कब बना? तो क्या नवपाषाण काल में बना, प्रागैतिहासिक काल में बना, आधुनिक काल में बना, मध्य काल में बना? तो मैं आपको बता दूँ, प्रागैतिहासिक काल की जानकारी हमें मिलती ही नहीं है, पहली बात तो ये है। और दूसरी कि आधुनिक काल में मानव बहुत ही ज़्यादा विकसित हो चुका था। इसमें सबसे पहले पूछा हुआ है कि मानव खाद्य पदार्थ का उत्पादक एवं उपभोक्ता कब बना? तो आधुनिक काल में नहीं बना, उससे पहले नवपाषाण काल में था। नवपाषाण काल में मानव को खेती किसानी करना आ गया था, आग की खोज कर ली थी इन्होंने। और इस तरह से हम कह सकते हैं कि खाद्य पदार्थ का उत्पादक और उपभोक्ता दोनों मानव को आ गया था। किस काल में आ गया था? तो नवपाषाण काल में, इसलिए ऑप्शन ए आपका आपका इसमें सही होगा, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ़। हमारा अगला क्वेश्चन है, where was the bronze dancer sculpture found at nine Harappa site? क्या हड़प्पा में या सिंधु में, पाकिस्तान में या फिर मोहनजोदड़ो में? पहले तो मैं प्रश्न का हिंदी बता देता हूँ। प्रश्न में कहा गया है कि कांस्य जो नृत्यकार का स्कल्पचर हमें देखने को मिलता है वो कहाँ देखने को मिला, ठीक है, कहाँ पाया गया? तो पाया गया मोहनजोदड़ो में, ठीक है, मोहनजोदड़ो में पाया गया। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तुम्हारा अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध पशुपति की मुहर कहाँ से मिली? हड़प्पा से मिली, मोहनजोदड़ो से मिली, सिंधु से मिली या पाकिस्तान की से मिली? तो पशुपति की मुहर मिलने वाला जो स्थान है वो है मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो से हमको जो है वो पशुपति की मुहर मिलनी है, ठीक है। तो ये मोहनजोदड़ो इसका सही आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा है, पुरातत्ववादी हड़प्पा के उत्खनन से संबंधित कौन है इसमें से? क्या गजानन्द सिंह है, मेनका वर्मा है, दयाराम साहनी है या फिर सुधा राम जैन है। गजानंद सिंह, मेनका वर्मा, दयाराम साहनी और सुधाराम जैन में से कौन से ऐसे पुरातत्ववादी हैं जो हड़प्पा के उत्खनन से संबंधित हैं? तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। दयाराम साहनी ने जो है रेल की पटरी को बिछवाने के लिए लाहौर में खुदाई चालू करी थी तो उसके नीचे उनको ईंटें दिखी और उस ईंटे की खुदाई करवाने के लिए उसकी खुदाई करवाई गई। तो वो सबसे पहले जो हमारे पुरातत्ववादी थे वो कौन थे? वो थे दयाराम साहनी। तो हमारा सही ऑप्शन इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, मानव द्वारा उपयोग में लाई गई पहली फसल कौन सी थी? तो पहली फसल क्या ज्वार थी, गेहूँ थी, जौ थी या फिर बाजरा थी? तो मानव द्वारा सबसे पहले जो फसल उपयोग में लाई गई थी वो जौ थी, ठीक है। Option number C is the correct option is this question. मानव ने आग का प्रयोग किस काल में प्रारंभ किया? प्रागैतिहासिक काल में, आधुनिक काल में, नवपाषाण काल में या फिर मध्यकाल में? तो मानव ने आग की खोज करी थी वो नवपाषाण काल में करी थी, इसलिए ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आदि मानव ने सर्वप्रथम किस पशु को पालतू बनाया था? कुत्ता, गाय या फिर भैंस या बकरी? तो आदि मानव ने, यहाँ पे बातें लिखी हुई है, सर्वप्रथम किस पशु को पालतू बनाया था? तो आदि मानव ने सबसे पहले कुत्ते को अपना पालतू जानवर बनाया था। क्यों बनाया था? क्योंकि कुत्ता जो है अन्य जानवरों को भी डरा सकता है और कुत्ते को ये लोग पाले हुए थे कि अगर कोई जानवर अटैक करने के लिए आता है जंगलों में तो सबसे पहले वो कुत्ते के ऊपर अटैक करेगा, तब तक ये अपनी जान की रक्षा कर लेंगे। इसलिए कुत्ता इनका सबसे पहला पालतू जानवर बना था, ठीक है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार <clears throat> कहाँ से प्राप्त हुआ है? मोहनजोदड़ो से, हड़प्पा से, सिंधु से या फिर पाकिस्तान से? तो विशाल स्नान स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुआ? मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ, ठीक है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? सिंधु सभ्यता से, हड़प्पा सभ्यता से, मोहनजोदड़ो सभ्यता से या फिर पाकिस्तान सभ्यता से? तो इसमें सही आंसर आपका हो जाएगा सिंधु सभ्यता। सिंधु सभ्यता में से ही हमें ये देखने को मिलता है कि वहीं से जो है मूर्ति पूजा करने का प्रचलन शुरू हुआ था। तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा सिंधु सभ्यता, ठीक है, इंडस वैली सिविलाइजेशन जिसको बोलते हैं, वहां से मूर्ति पूजा का प्रचलन शुरू हुआ था। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, आर्य भारत में सबसे पहले कहाँ पर बसे?
आए कहाँ से थे? एशिया माइनर से आए थे। और भारत में आकर कहाँ पर सबसे पहले बसे? सप्त सैंधव प्रदेश में बसे या हड़प्पा में बसे या मोहनजोदड़ो में बसे या सिंधु में बसे? तो इसका सही आंसर आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा ए, सप्त सैंधव प्रदेश में आर्य आकर के सबसे पहले भारत में बसे थे। तो सही आंसर आपका हो जाएगा सप्त सैंधव प्रदेश, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध गायत्री मंत्र किस वेद से लिया गया है? ऋग्वेद से लिया गया है, सामवेद से लिया गया है, यजुर्वेद से लिया गया है या फिर अथर्ववेद से लिया गया है? तो हमारे पास जानते हैं कि हमारे धर्मों में वेदों की जो संख्या है वो चार है, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। इसमें गायत्री मंत्र जहाँ से हम ओम भूर्भुवस्व तत्सवितुर्वरेण्यम का जो मंत्र है ये इन चारों वेदों में से किसमें उल्लिखित है और कहाँ से इसे लिया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ऋग्वेद से इसे लिया गया है, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, सबसे प्राचीन वेद माना जाता है, यानी सबसे पुराना वेद कौन सा है? सामवेद है, ऋग्वेद है, यजुर्वेद है या अथर्ववेद है? तो सबसे पुराना वेद की अगर बात करेंगे तो सबसे पुराना वेद हमें मिलेगा ऋग्वेद, ठीक है। ऋग्वेद सबसे पुराना वेद है और अथर्ववेद सबसे आधुनिक वेद है, ठीक है। किस वेद की रचना गद्य एवं पद्य दोनों में की गई है? यजुर्वेद, ऋग्वेद, सामवेद या अथर्ववेद? आपसे कहा गया है किस वेद की रचना गद्य एवं पद्य दोनों में की गई है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऋग्वेद। ऋग्वेद में गद्य भी है और पद्य भी है। गद्य बोले तो कोई श्लोक, कविता, इस तरह से, और पद्य किसी की कहानी, वर्णनात्मक कोई जो है पाठ दिए गए हैं, तो ये गद्य और पद्य दोनों आपको ऋग्वेद में देखने को मिलते हैं। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, हर्यक वंश के किस शासक की उपाधि को कुणिक थी? यानी हर्यक वंश के किस शासक की उपाधि को कुणक कुणिक कहा जाता था? उदयन को या अजातशत्रु के या चंद्रगुप्त के या फिर अशोका के? तो हर्यक वंश के किस शासक, हर्यक वंश का शासक कौन था? अजातशत्रु था, ठीक है। इसीलिए इसकी जो उपाधि थी वो कुणिक दी गई थी। क्लियर है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है वो कालाशोक की राजधानी क्या थी? कालाशोक की राजधानी क्या थी? क्या पाटलिपुत्र थी, मगध थी, हड़प्पा थी या फिर विराट नगर थी? तो कालाशोक की राजधानी आपकी वो पाटलिपुत्र थी। पाटलिपुत्र की स्थापना करने वाले मैंने आपको बता दिया है, पाटलिपुत्र की स्थापना करने वाले शासक का नाम क्या था? उदयन था, ठीक है। ये आपको मैंने इसको बताया था। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा, इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा पाटलिपुत्र की कहाँ की रात कालाशोक की राजधानी क्या थी? तो पाटलिपुत्र थी, ठीक है। सिकंदर मोहनजोदड़ो का शासक था या अफ्रीका का शासक था, ईरान का शासक था या मकदूनिया का शासक था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, सिकंदर मकदूनिया का शासक था, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है हमारा, जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? क्या उदायन थे, महावीर थे, चंद्रगुप्त थे या फिर अशोक थे? तो चौबीसवें जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर और अंतिम तीर्थंकर की अगर बात करें तो महावीर स्वामी का ही नाम आता है। और जैन धर्म का जो प्रथम तीर्थंकर था, प्रथम तीर्थंकर की अगर बात करें तो वो थे ऋषभ देव। कौन थे? ऋषभ ऋषभ देव पहला तीर्थंकर थे। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है, बुद्ध और महावीर निम्नलिखित में से किस महाजनपद से आते हैं? मगध से आते हैं, उज्जैन से आते हैं या वज्जी से आते हैं या फिर कौशल से आते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बुद्ध और महावीर ये दोनों वज्जी महाजनपद से आते हैं। और टोटल महाजनपद की संख्या कितनी है? तो सोलह महाजनपद हैं। इसमें मगध जो है सबसे शक्तिशाली क्या माना जाता था? वज्जी जो है वो सबसे ज्यादा धनी, ठीक है, सबसे धनी महाजनपद का नाम था, वो कौन था? वज्जी, ठीक। तो इसी के साथ अभी आज का ये प्रश्नावली हमारी जो है प्रैक्टिस सेट समाप्त होता है। अगर आपको लगा हो कि मेरे वीडियो में कुछ ना कुछ जरूर ही आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी तो हमारे वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और आपको बहुत बहुत धन्यवाद हमारे पूरी वीडियो को देखने के लिए। Thank you for.